क्वेश्चन देखिए आठ नंबर देख लेते हैं। इसको भी मान लेते हैं, माना एफ़ एक्स बराबर में cos 2x, हमें एफ डैश एक्स निकालना है, तो एफ डैश एक्स निकालने के लिए limit h tends to zero f x plus h minus में एफ एक्स और बटा में आपका एच, यही ना हो जाएगा। चलिए limit h tends to zero f x plus h का वैल्यू हो जाएगा cos two x plus h minus में cos 2x और बटा में आपका एच, ऊपर sine cos c minus cos d का, cos c minus cos d का फॉर्मूला होता क्या है इसका, तो इसका होता है माइनस का two sine c plus d by two और sine c minus d by two. चलिए तो limit h tends to zero minus का two sine two x plus two h plus two x by two, देख रहे हैं ना, c plus d by two और sine c minus d by two, यानी कि two x plus two h minus two x by two और बटा में आपका एच है तो एच रहेगा ही। चलिए अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। Limit h tends to zero minus का two sine four x plus two h by two h by two और यहाँ देखो यह यह कट जाएगा और टू एच में टू से भाग करेंगे तो साइन एच हो जाएगा। चलिए और बटा में आपका एच। चलो भैया ये माइनस टू कॉन्स्टेंट है, limit h tends to zero जो बचेगा इसको लिख दो यहाँ पे, टू कॉमन करने के बाद बचेगा sine two x plus h, ठीक है, into limit h tends to zero, into में है तो साइन एक्स बाई एक्स कर देते हैं, साइन एच बाई एच, समझ रहे हैं ना, साइन एच बाई एच। अब देखो यहाँ पर, तो यहाँ पे जीरो पुट करना है तो minus two sine two x plus zero और इंटू में इसका वन, ठीक है, यानी कि हो जाएगा माइनस का two sine two x cos two x का डिफ्रेंशिएशन। अगला क्वेश्चन।